Hello everyone, once again this is the second video of environment and in this video we are going to cover news in shorts और ये हम लोग का बाकी रह गया था। रेस्ट जो था हम लोगों ने ये पूरी तरह से कर लिया था कवर, जितने भी ऐसे लॉन्ग न्यूज़ रहते हैं ये सारा का सारा एक वीडियो में ऑलरेडी हम लोगों ने कवर कर लिया है। So in this second video we are going to cover news in shorts और इसको ये मैं इसको अलग इस वजह से रखा था क्योंकि ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसमें ऐसे बहुत कुछ ऐसे फैक्ट्स होते हैं जो कहीं ना कहीं प्रीलिम्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट होते हैं। So in this video I will try to cover and sum up all the July environment section and इस तरह से हम लोग का ये वीडियो में जुलाई का पूरा का पूरा मैगजीन कंप्लीट हो जाएगा। देखो थोड़ा सा ना पेशेंस रखना पड़ेगा, बिकॉज जो हम लोग एक मंथ में अगर न्यूज़ में कवर करते हैं उसको अगर वन और वन एंड हाफ आवर लगते हैं तो इट्स नो इशू, ठीक है। तो आपको इतना टाइम तो डिवोट करना पड़ेगा, ठीक है। सो, चलते हैं हम हम लोग कवर करते हैं इन्वायरमेंट का शॉर्ट्स न्यूज़। और इफ़ एक मेरा रिक्वेस्ट है, if you are new in this channel you can do subscribe and share to your friends. देखो एक और चीज़ मैं बता दूं कि ये इस पर मैं शॉर्ट्स का और जो भी ऐसे हाईलाइटेड रहेंगे, ठीक है, pdf और जो भी ऐसे रिलेवेंट यूपीएससी से रिगार्डिंग और न्यूज़ इन न्यूज़ का जो भी ऐसे कट रहेगा, ठीक है, न्यूज़पेपर का, उसको मैं Telegram पे शेयर करूँगा। तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका दे दूँगा Telegram का, और वहाँ से आप जा करके इसको ज्वाइन कर लो, ठीक है। सो चलो मिलते हैं, अब इसको स्टार्ट करते हैं। सो पहला हम लोग का टॉपिक हो जाता है F A O food and agriculture organisation जो है ये रिलीज करता है state of the world report 2024, ठीक है। तो ये इसमें क्या बताता है, ठीक है, इसमें हम लोग देखते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे, जैसे इसका सबसे पहले थीम बताया गया है और ये थोड़ा सा प्रीलिम्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो जाता है कहीं ना कहीं। इसका थीम है accelerating forest solution through innovation, ठीक है। तो इसका ये समझ लो, याद कर लो। इसका हाईलाइट्स का अगर हम लोग बात करते हैं इसमें, तो ये डिफोरेस्टेशन रेट अभी जो है फिलहाल डिक्लाइन हुआ है 10.2 मिलियन हेक्टेयर से पर ईयर इन, अगर इसका ये डेटा लिया गया है 2015 टू 20 के बीच में। और ये इसके कंपैरिजन में देखा गया तो अब पहले जो था 15.8 मिलियन था ये 19 से 2000 के बीच में, जो कि अभी डिक्लाइन कर गया है। तो ये थोड़ा सा डिफोरेस्टेशन जो है डिक्लाइन हो रहा है, तो ये थोड़ा सा ठीक है क्योंकि एफोरेस्टेशन को हम लोग को बढ़ाना होगा। देखो इंडिया का रैंक अगर बात करते हैं तो ये थर्ड रैंक है, ठीक है, और ये एनुअल गेन है ये फॉरेस्ट एरिया में, और ये यहाँ से 2010 से 20 के बीच में देखने को मिला है, विच इज़ गुड न्यूज़, ठीक है। देखो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट का अगर बात करते हैं तो ये लिवलीहुड प्रोवाइड करता है ऑलमोस्ट 275 मिलियंस पीपल को इंडिया में, ठीक है। इसके इनोवेशन इन फॉरेस्ट सेक्टर का ज़रूरत क्यों पड़ा, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज रिलेटेड स्ट्रेस जो देखने को मिलता है लाइक वाइल्ड फायर फेस्ट, तो इस चीज़ को कैसे टैकल किया जाए, इस चीज़ को कैसे रेजिलियंस बनाया जाए, इसके लिए ज़रूरत ज़रूरी पड़ गया है इस फॉरेस्ट सेक्टर में इनोवेशन का, ठीक है। Shift toward bio economy, bio economy का भी आपको पता है किस तरह से एक ट्रेंड चला है और ये होना भी चाहिए जिस तरह से क्लाइमेट चेंजेस हो रहे हैं और जिस तरह से अलग अलग सेक्टर्स में अलग अलग जगह पे कैजुअलिटी देखने को मिल रहे हैं लाइक एंथ्रोपोजेनिक और क्लाइमेटिक। तो ये इस चीज़ को टैकल करने के लिए और भी बायो इकोनॉमी में अपना इकोनॉमी बूस्ट करने के लिए क्या क्या यूज हो रहा है कैसे, तो इस चीज़ को हम लोग देखेंगे। तो इसमें जो है जैसे जीरो कार्बन इकोनॉमी जो है ज़रूरी है इसके इनोवेशन में, ताकि एक डाइवर्स एफिशिएंट और जो है वुड बेस्ड प्रोड्यूस यूज कर सके इसमें, ठीक है। अपॉर्चुनिटी अगर बात करते हैं नन वुड फॉरेस्ट प्रोडक्ट से, तो ऐसा बहुत सारे ऐसे वाइल्ड फॉरेस्ट बेस्ड फूड होते हैं, लाइक अगर फिश का बात करते हैं, राइस का बात करते हैं जो कि माइक्रो न्यूट्रिएंट से देखने को मिलता है, और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे हाई न्यूट्रिशनल कंटेंट सामने आते हैं इस चीज़ में जो जो होते हैं नन वुड फॉरेस्ट प्रोडक्ट, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ से ये समझ सकते हो। अब हम लोग देख लेते हैं types of innovation enhancing potential of the forest and tree, ठीक है। तो क्या क्या ऐसे टेक्नोलॉजी हैं, ठीक है, जो कि फॉरेस्ट एंड ट्रीज के पोटेंशियल को और इन्हांस करेंगे, क्या क्या हम लोग उसमें इनोवेशन करेंगे। तो टेक्नोलॉजिकल का अगर हम लोग बात करते हैं तो जैसे रिमोट सेंसिंग का यूज कर सकते हैं, क्लाउड कंप्यूटिंग जनरेट जो जो क्लाउड कंप्यूटिंग जो है ये जनरेट करता है हाई क्वालिटी फॉरेस्ट डेटा को, ठीक है। और ये डेटा जो है हम लोग फाइनली अपने असेसमेंट में, अपने फॉरेस्ट रिकवरी में यूज कर सकते हैं। फॉरेस्ट में बहुत सारे जो स्टेप्स लिए जाते हैं उस चीज़ में हम लोग इसको अच्छे से यूज कर सकते हैं। तो ये यहाँ से मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे एग्जांपल अगर हम बात करते हैं नासा एंड ई एस एस का जो लैंडसेट है ये पूछा जा सकता है प्रीलिम्स पॉइंट से। तो ये जो है ये मतलब एक फॉरेस्ट इनोवेशन में टेक्नोलॉजी का यूज हुआ है, ठीक है। सोशल पॉलिसी एंड इंस्टीट्यूशनल्स का बात करते हैं इसमें, तो जैसे आपको पता है कि पीपल का अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये ऑल इंटर रिलेटेड है डायनामिक इनोवेशन में, ताकि जो बेटर इंगेज हो सके लाइक वीमेन का, यूथ का और इंडिजिनस पीपल्स का, ठीक है। India joint forest management programme जो है ये मैंडेट करता है one third female representation of on committee, ठीक है। तो ये इतना समझ लो। जैसे फाइनेंशियल का बात करते हैं तो फाइनेंशियल सपोर्ट भी होना बहुत ज़रूरी है। तो innovation to enhance value of of standing forest, और ये जो ये बूस्ट करेगा रिस्टोरेशन एफर्ट को, ठीक है। जैसे एक बात करते हैं इसमें एग्जांपल है इनोवेशन लाइक स्क्रिप्ट, ठीक है, जो इसका अगर हम लोग बात करते हैं तो शॉर्ट कमोडिटी रिस्क प्लेटफॉर्म है। तो ये इस तरह से जो है ये फाइनेंशियल एक हेल्प करता है, ठीक है। तो ये इस तरह से इसमें इनोवेशन देखने को मिलता है। देखो ज़्यादा इधर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे बैरियर क्या क्या है डेवलपमेंट में, कौन सा बैरियर आ रहा है, ताकि ये जो अभी फॉरेस्ट सेक्टर है उसमें थोड़ा सा एक डिले देखने को मिल रहा है, जैसे like lack of innovation culture, ठीक है। तो इनोवेशन का भी कल्चर ही नहीं है, हम लोग ट्रेडिशनल फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, और उसी चीज़ पे अभी हम लोग हैं, तो इस कारण से इनोवेशन का कल्चर नहीं है, और इस चीज़ को इनकरेज करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और इसमें बेसिकली ये होता है ना कि लगता है कि ये रिस्क टेकिंग हो जाएगा, तो इस कारण से लोग इस पे आते नहीं हैं। तो जबकि इस चीज़ को डिनाई करते हुए हम लोग को इनोवेशन कल्चर अडोप्ट करना पड़ेगा। कैपिटल लिमिटेशंस का बात करते हैं तो ह्यूमन जैसे ह्यूमन लाइक डिफिशियंट स्किल्स हो गया, तो ये भी थोड़ा सा इशू हो जाता है इस चीज़ में, ताकि और इस कारण से जो है ये एक बेटर इनोवेशन नहीं देखने को मिल पाता है, ठीक है। तो ये इतना समझ सकते हैं। इसमें लैक ऑफ पॉलिसी सपोर्ट का बात करते हैं तो इम्पैक्टिंग टेक्नोलॉजी एडॉप्शन, ठीक है। तो पॉलिसी सपोर्ट में भी बहुत सारे ऐसे इशू होते हैं, एक बोल सकते हैं ऑफिशियल लेवल पे, ठीक है, तो गवर्नमेंट लेवल पे, तो ये भी एक मैटर हो जाता है, टेक्नोलॉजी एडॉप्शन में एक इशू क्रिएट करता है, ठीक है। Recommendation to scale up innovation, क्या क्या रिकमेंडेशन है, ये सारा का सारा मेंस पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। लाइक किस तरह से रिवार्डिंग इनोवेशन को रिकॉग्नाइज करना है, रिकॉग्नाइज करना है, ठीक है, और हेल्प करना है फॉरेस्ट कंड्यूसिव कल्चर को, ठीक है, और बूस्ट करना है स्किल कैपेबिलिटीज और नॉलेज को, ताकि ये जो है फॉरेस्ट सेक्टर स्टेक होल्डर में अपना कैपेसिटी और इनोवेशन क्रिएशन एडॉप्शन में ये हेल्प कर सके। देखो ये प्रोवाइड करता है opportunity for knowledge and technology transfer, ये ऐसा करके हम लोग इसमें इनोवेशन और अच्छे से ला सकते हैं, ठीक है। बस इतना यहाँ से हम लोग को देखना था। अब देखते हैं हम लोग का दूसरा जो न्यूज़ है यूनाइटेड नेशंस वाटर कन्वेंशन। ये यूनाइटेड नेशन वाटर कन्वेंशन है क्या, तो अभी अभी रिसेंटली ये प्रीलिम्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट है कि आइवरी कोस्ट जो है ये ज्वाइन किया है यूनाइटेड नेशन वाटर कन्वेंशन को, ठीक है। और ये जो है convention on the protection and use of trans boundary water course and international lakes है, ठीक है। तो ये यहाँ से समझ लो जो कि आइवरी कोस्ट जो है अभी अभी रिसेंटली ज्वाइन किया है, इस कारण से न्यूज़ में हो जाता है। देखिए यूनाइटेड नेशन वाटर कन्वेंशन के बारे में अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका जेनेसिस नाइनटीन नाइन्टी टू में हुआ था, और इसका अगर फोर्स का बात करते हैं तो ये नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में फोर्स में आ जाता है। ये अडप्ट हुआ था फिनलैंड हेलसिंकी में, ठीक है। तो ये यहाँ से समझ लो, ठीक है। देखो ये बेसिकली लीगली बाइंडिंग है और ये रिक्वायर करता है party to use trans boundary water reasonably and equitable, ठीक है। तो ये ये ध्यान रखना कि ये लीगली बाइंडिंग है। अब हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, इतना था। और देखो ये इंश्योर करता है सस्टेनेबल मैनेजमेंट, ऑब्वियसली बात है अगर एक मास लेवल पे यूज हो रहा है तो सस्टेनेबल के लिए ही यूज किया जा रहा है, ठीक है। देखो मेंबर का बात करते हैं तो इंडिया जो है ये पार्टी नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है। ये लीगली बाइंडिंग है, ये इंपॉर्टेंट है, एंड इंडिया इसका मेंबर नहीं है। यूएन वाटर कोर्स कन्वेंशन का बात करते हैं तो ये जो है UN convention on the law of the non navigational use of international water course, ये अडॉप्ट किया गया था नाइनटीन नाइन्टी सेवन में। और जो हम लोग देखते हैं इंडस वाटर ट्रीटी जो है नाइनटीन सिक्सटी में साइन हुआ है इसी के अलाइन होकर के, ठीक है। देखो यहाँ पे अगर हम लोग बात कर लेते हैं जैसे navigating news horizons foresight report, ठीक है, ये रिलीज़ किया गया है बाई यूएनईपी। ये इंपॉर्टेंट है कि ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ किया है, नेविगेशन न्यूज़ होरिजन्स, ठीक है, ये फोरसाइट रिपोर्ट, तो ये यूएनईपी ने रिलीज़ किया है, इतना समझ लो, ठीक है। ये रिपोर्ट जो है आइडेंटिफाई करेगा वेरियस क्रिटिकल ग्लोबल शिफ्ट को, जो कि एक्सेलरेट अभी तेज़ी से देखने को मिल रहा है। और इसमें है कि ट्रिपल प्लेनेटरी क्राइसिस देखने को मिलेगा, लाइक इसमें इंक्लूड है pollution, biodiversity loss and climate change. तो ये इस तरह से ट्रायंगल है, ठीक है। तो ट्रिपल प्लेनेटरी क्राइसिस को इसमें इंक्लूड किया गया है। ये हाईलाइट करेगा ग्लोबल पॉलिसी क्राइसिस को, पॉली क्राइसिस को, ठीक है। पॉली क्राइसिस बहुत सारे ऐसे क्राइसिस इंक्लूडेड हैं, लाइक मल्टीपल शॉक देखने को मिलेगा, जैसे war, extreme weathers, pandemic face और, और भी जैसे इंटरवुवन और uh, जो ग्लोबलाइजेशन देखने को मिल रहा है उसका क्या असर पड़ेगा, वो सारा चीज़ इसमें इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं जैसे वेरियस शिफ्ट सिग्नल्स और पोटेंशियल डिसरप्शंस क्या है, ठीक है। तो जैसे changing relations between humans and the environment, किस तरह से भी ह्यूमन एंड Environment के बीच में चेंजिंग रिलेशन देखने को मिल रहा है, जिस कारण से अलग अलग डिजीज़ देखने को मिलते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज़ हो गया, ठीक है, और जूनोटिक डिजीज़ हो गया, इसका ही एक रिजल्ट होता है, ठीक है। जैसे राइजिंग ए एम आर अगर बात करते हैं और जो जो ऐसे अनइनहेबिटेबल स्पेस है, ये क्लाइमेट चेंज के कारण ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस किस तरह से तेज़ी से हो रहा है, जैसे कि मैंने अभी बात किया, ये सारा का सारा इसका पीछे एक रीज़न हो जाता है। Scarcity and competition for the critical resources का बात करते हैं तो ये ग्लोबल सिक्योरिटी डायनेमिक्स को रिशेप कर रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ से समझ लो जैसे ऑर्बिटल स्पेस डेब्रिस हो गया, तो ये भी कहीं ना कहीं एक मैटर हो जाता है। देखो waves of innovation in the digital landscape का बात करते हैं तो आईओटी हो गया और एआई एडॉप्शन हो गया, ये जो है डिजिटल लैंडस्केप में इनोवेशन देखने को मिल रहा है कितना तेज़ी से, ठीक है। Autonomous and artificial intelligence weapon systems का बात करते हैं तो ये amplified risk of biological agent misuse है। तो और ये देख लो मास फोर्स डिस्प्लेसमेंट, ये 1.5% of the world population जो है ये फोर फोर्सिबली डिस्प्लेस हुआ है कहीं ना कहीं किसी कारण से। एक्सो एंग्जाइटी का बात करते हैं तो ये जो है ये निगेटिव इमोशनल रिस्पॉन्सेस है जो कि Environment एंड क्लाइमेट क्राइसिस के थ्रेट से रिलेटेड है, ठीक है। देखो रिकमेंडेशन का बात कर लेते हैं तो ये न्यू सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ये यूएन सेक्रेटरी जनरल के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आवर कॉमन एजेंडा, जो ये पूछा जा सकता है कि आवर कॉमन एजेंडा कौन रिलीज करता है, तो ये जो है यूएन सेक्रेटरी जनरल का रिपोर्ट है, ठीक है। आवर कॉमन एजेंडा ये इन्हांस करेगा डाइवर्स स्टेक होल्डर्स को और इसमें इंक्लूड रहेंगे लाइक वीमेन, इंडिजिनस और यंग पीपल, ठीक है। देखो एजाइल एंड एडेप्टिव गवर्नेंस का बात करते हैं तो ये सस्टेनेबल फ्यूचर्स को यूज करेगा फॉर द टेक्नोलॉजी और साथ ही साथ फंडिंग को फंडिंग प्रोवाइड करेगा, ठीक है। देखो uh, इसमें है जैसे गाइडिंग गवर्नेंस का बात करते हैं तो ये डेटा एंड नॉलेज के थ्रू ये गवर्नेंस को अच्छे से गाइड किया जा सकता है। तो climate change and marginal farmers का बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको पता है इंडिया में मोस्टली मार्जिनल फार्मर हैं, उनको जो क्लाइमेट चेंज जैसे तेज़ी से देखने को मिलता है तो उनका इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा मार्जिनल फार्मर पे ही पड़ता है, ठीक है। तो impact on climate change marginal farmers जो है ये रिपोर्ट रिलीज किया गया है by the forum of enterprises of equitable development, ठीक है। तो ये फीड ने रिलीज किया है, ये इंपॉर्टेंट है कि ये मार्जिनल फार्मर रिपोर्ट किसने रिलीज किया है तो फीड ने किया है, ठीक है। ये बेसिकली मार्जिनल फार्मर पे बात करता है। देखो इसका अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो कैटेगरी जो है फार्मर, जो फार्मर का कैटेगरी है बेसिकली लैंडिंग लैंड होल्डिंग के बेसिस पे है, खास करके इंडिया में हम लोग देखें तो। तो मार्जिनल का बात करते हैं तो लेस देन वन हेक्टेयर है, ठीक है। यहाँ पे जिसके पास ऐसे लैंड जो है लेस देन वन हेक्टेयर है वो मार्जिनल में आते हैं और एक से दो हेक्टेयर है वो स्मॉल में आते हैं, ठीक है। सेमी मीडियम का बात करते हैं तो यहाँ पे टू टू फोर हेक्टेयर देखने को मिलता है इनके पास लैंड। मीडियम का बात कर ले तो four to ten hectare and large में टेन हेक्टेयर्स और उससे ज़्यादा है तो लार्ज में कंट्रीब्यूट होते हैं। देखो की हाईलाइट्स का बात कर लेते हैं तो ये वल्नरेबिलिटी है ये बेसिकली एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस के कारण। तो अभी जिस तरह से चेंजिंग हो रहा है, कहीं अगर बारिश हो रहा है तो कहीं बारिश हो रहा है, कहीं फ्लड आ जा रहा है, कहीं अगर ड्राउट हुआ है तो ड्राउट ही हो रहा है, तो इस कारण से जो है इस तरह से एक्सट्रीम वेदर का वल्नरेबिलिटी देखने को मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये एग्रीकल्चर इनकम जो है किस तरह से तेज़ी से घट रहा है, ये क्लाइमेट चेंज के कारण ही इम्पैक्ट कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ से समझ सकते हो। लिवलीहुड डाइवर्सिफिकेशन भी एक अदर मैटर हो जाता है इसमें। देखो जैसे कि एटी सिक्स परसेंट जो फार्मर हैं वो अपना ऑक्यूपेशन जो है ये क्लाइमेट इम्पैक्ट के कारण उनको सफ़र करना पड़ रहा है। तो अल्टरनेटिव लिवलीहुड इसमें अपना वो देखते हैं और इसमें लाइक यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो टेम्पोरल माइग्रेशन हो गया और जो भी ऐसे अपना काम ढूंढते हैं लाइक मनरेगा में, ठीक है, तो एम जी नरेगा में ये अपना वर्क देखते हैं। हर्डल्स अगर बात करते हैं adoption of C R A practices में लाइक हाई हाई अप फ्रंट कॉस्ट हो गया और लिमिटेड नॉलेज इनके पास होता है। तो इस कारण से जो है ये अपना स्किल बोल सकते हैं कि इनके कम होने के कारण वो एक फर्दर अपने दूसरे वर्क में शिफ्ट नहीं कर पाते, ठीक है। तो स्मॉल लैंड होल्डिंग और लैक ऑफ फिजिकल रिसोर्सेज एक मेजर हर्डल हो जाता है इसके क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर को अडोप्ट करने में, ठीक है। तो क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर अडोप्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि जिस तरह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है उस चीज़ के अकॉर्डिंग हम लोग अपने खुद को उस चीज़ को अलाइन कर सके। बट अभी जो है इनको फंडिंग का इशू हो जाता है, इनके रिसोर्सेज का, फिजिकल रिसोर्सेज का इशू हो जाता है, ये सारा चीज़ में है। देखो रिकमेंडेशन का बात करते हैं कि रिकमेंडेशन ये ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये स्ट्रेंथन करना है एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म को, लाइक अभी बहुत सारे ऐसे एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म है जैसे जी ए सी एस है, ठीक है। तो global alliance for climate smart agriculture, ठीक है। तो ये डेवलप किया गया है basically by the food and agriculture organisation, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देख लो जैसे शिफ्ट फोकस करना है फ्रॉम द लैंड प्रोडक्टिविटी, ये बेसिकली लैंड प्रोडक्टिविटी जो है ये गेन प्रोड्यूस पर हेक्टेयर है, और जो कि वाटर प्रोडक्टिविटी का बात करते हैं तो grain produce per cubic metre of irrigation water है, तो ऑब्वियसली बात है वाटर है तो पर क्यूबिक मीटर में ही देखेंगे। देखो मिशन मोड अप्रोच का बात करते हैं तो ये होना चाहिए, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करना चाहिए, ट्रेनिंग देना चाहिए, ट्रेनिंग ओरिएंटेशन होना चाहिए, एक बेसर एक बेटर ओरिएंटेशन होना चाहिए उनके बीच में, ठीक है। एक एक्सपर्ट होना चाहिए जो कि उनको राय दे सके, सलाह दे सके। अलग अलग अभी जो जिस तरह से सॉइल हेल्थ कार्ड आ रहा है वो सारा चीज़ इसमें इंक्लूड हो सकता है, ठीक है। और इस तरह से फार्मर को हम लोग अच्छे से सपोर्ट कर सकते हैं। देखो यहाँ से अब ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट यहाँ ये देख लो, अब नेक्स्ट न्यूज़ है तो ये है स्प्रिंग इनिशिएटिव। स्प्रिंग इनिशिएटिव है क्या ये देखते हैं। तो यूएन का जो एक पीआरआई नेटवर्क है, प्रिंसिपल फॉर रिस्पॉन्सिबल इन्वेस्टमेंट, जो इन्होंने लॉन्च किया है स्प्रिंग, ठीक है, a new initiative to halt और रिवर्स नेचर लॉस बाई 2030। तो किस तरह से 2030 तक नेचर जो लॉस हो रहा है उस चीज़ को कैसे रिवर्स करना है, तो इसी को लेकर के पीआरआई जो है ये स्प्रिंग लॉन्च किया है एक न्यू इनिशिएटिव्स। तो स्प्रिंग इनिशिएटिव्स है क्या ये देख लो, कहीं ना कहीं प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो ये सपोर्ट सपोर्टेड है by a coalition of 200 investors जो कि मैनेज किया जाएगा। और इसमें जो एसेट्स का बात करते हैं तो 15 ट्रिलियन एसेट्स इसमें कंबाइन है, ठीक है। और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स का बात करते हैं तो यहाँ पे अगर देख लो जैसे ये एड्रेस करेगा systemic risk of nature losses to societies, तो और साथ ही साथ long term portfolio value creation होगा by enhancing corporate practices on forest loss and land degradation. तो इसमें दोनों इंक्लूडेड है, forest loss and land degradation included है इसमें। और वो किस तरह से इसका जो एक रिस्क कर रहे हैं, ठीक है, रिस्क रिस्क में है, उस चीज़ को कैसे नेचर लॉस को फिर से एक सोसाइटी को एड्रेस करना है, सोसाइटी को समझाना है, बताना है, ये सारा चीज़ जो है इसमें इंक्लूडेड है। और ये मैनेज कर रहे हैं बेसिकली ये 200 इन्वेस्टर्स जो है ये मैनेज कर रहे हैं कंबाइंड वन फिफ्टीन ट्रिलियन एसेट्स को, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ से समझ सकते हो। देखो ये फोकस करता है रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल इंगेजमेंट पे, और ये जो है वाइटल एस्पेक्ट्स है कॉर्पोरेट गवर्नेंस का, ठीक है। तो ये बस इतना ही था।
और यहाँ से देख लो जैसे नेक्स्ट है fund for responding to loss and damage, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है लॉस एंड डैमेज जो है ये हमेशा से न्यूज़ में रहा है एक, अ, तो इसको हम लोग अभी डिटेल्स में देख लेते हैं, ठीक है। The board of loss and damage fund decided to call it as, तो ये इसको नया तरह से कॉल बुलाया जा रहा है, इसको नाम दिया गया है like F R L D, ठीक है, fund to respond to loss and damage, ठीक है। तो ये जो है ये डिसाइड डिसाइड किया गया था, it was decided that the Philippines will be the host country for board of the fund, ठीक है। तो बोर्ड ऑफ द फंड को होस्ट कौन करेगा ये डिसाइड किया गया है, uh, ये फिलीपींस करेगा, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा समझ सकते हो। अब हम देख लेते हैं एफ आर एल डी के बारे में, fund to respond to loss and damage. तो ये जो है इस्टेब्लिश किया गया था in the twenty seven session of the U N F C C conference of parties, ठीक है, कॉप, और ये हुआ था शर्म अल शेख इजिप्ट में, ठीक है, कॉप ट्वेंटी सेवन। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इसी समय ये अडॉप्ट किया गया था एफ आर एल डी। ये पर्पस इसका क्या है, तो ये फंड जो है ये हेल्प करेगा डेवलपिंग कंट्रीज़ को कंपनसेट करने में, और जो भी ऐसे लॉस एंड डैमेज हुए हैं फ्रॉम द नेचुरल डिजास्टर्स और क्लाइमेट चेंजेस के कारण, तो ये सारा चीज़ उनको हेल्प करेगा, ठीक है। और इसमें लॉस एंड डैमेज का बात करते हैं तो ये बेसिकली निगेटिव कंसिक्वेंसेस है जो एराइज होता है फ्रॉम द अनअवॉइडेबल रिस्क से, जो कि इसको हम लोग चाह करके भी अवॉइड नहीं कर सकते हैं, लाइक क्लाइमेट चेंज हो गया, राइजिंग सी लेवल हो गया, ठीक है, प्रोलॉन्ग्ड हीट वेव हो गया, डिजर्टिफिकेशन हो गया, ओशन एसिडिफिकेशन, तो ये सारा चीज़ जो नेचुरल रिस्क है ये इसमें इंक्लूडेड है। देखो नेक्स्ट न्यूज़ है air pollution harms pollinators more. देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको पता है कि किस तरह से हमेशा से न्यूज़ में रहता है। देखो मैं एक न्यूज़ कट आप लोग को शेयर करूँगा और वहाँ से बताऊँगा किस तरह से जो बिहेवियर देखा जाता है एनिमल्स का, और हमेशा से यूपीएससी पूछते आ रहा है अभी दो सालों से तीन सालों से, तो उसको कैसे हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे देखो जैसे air pollu air pollution harms pollinators more, तो अभी रिसेंट स्टडी में पता चला है कि किस तरह से नेचुरल कम्युनिकेशन रिवील्स हुआ है। जैसे एयर पोल्यूशन डिस्प्रोपोर्शनेटली हार्म करता है पोलिनेटर्स को, ठीक है। तो पोलिनेटर्स जैसे आपको पता है कि जैसे बीज हो गए, बटरफ्लाई हो गए, ठीक है। तो ये जो बेसिकली इसमें ये देखने को मिल रहा है कि इनको तो हार्म कर रहा है पोल्यूशन, बट जो भी ऐसे पेस्ट होते हैं, ठीक है, जो जो क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय करते हैं उनको अफेक्ट नहीं कुछ हो रहा है, ठीक है। जिस कारण से तेज़ी से अगर इस तरह से ऐसा ही देखने को मिला तो ऑब्वियस सी बात है जो पोलिनेटर्स डिस्ट्रॉय हो जाएंगे एंड फाइनली जो पेस्ट है इंक्रीज होगा और क्रॉप्स जो है वो ख़त्म होंगे और फूड सिक्योरिटी इशू पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलेगा। देखो की फाइंडिंग का बात कर लेते हैं तो सेंट बेस्ड कम्युनिकेशन डिस्ट्रप्शन जो है यहाँ पे ये देखने को मिला है। तो ये जो सेंट ट्रायल जो है ये एयरबोर्न केमिकल सिग्नल्स है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा समझ सकते हो, ठीक है। तो ये डिस्ट्रप्टिंग बीज एंड वेब्स जो है वास्प, ये ability to locate flowers mates, obvious सी बात है इनका काम ही है कि uh, किस तरह से पोलिनेशन करना है। तो इस तरह से अगर देखा जा रहा है कि एयरबोर्न केमिकल सिग्नल्स और साथ ही साथ एयर पोल्यूशन जो कितना तेज़ी से देखने को मिल रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये चीज़ होगा और ये डिस्टर्ब होगा और फाइनली इनका डेथ होगा और पोलिनेशन अच्छे से नहीं हो पाएगा। बायोलॉजिकल इम्पैक्ट का बात करते हैं तो ये बायोलॉजिकल बिहेवियर जो है इसमें देखने को मिलता है, like feeding, growth, survival and reproduction, ठीक है। ये ये जो है एबिलिटी, ये बेसिकली बायोलॉजिकल इम्पैक्ट जो है ये ability to locate food was most severely impair, ठीक है। तो इसमें ये देखने को मिलता है कि और इस कारण से इनको जो फूड पता करने का जो एबिलिटी है ये भी ख़त्म हो जाएगा, ये जिस तरह से पोल्यूशन इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। Ozone is most harmful pollutant, आपको पता है किस तरह से ओजोन जितना हार्मफुल है। ये बेसिकली जो ओजोन रिड्यूस करेगा बेनिफिशियल इंसेक्ट्स को, जो हमारे लिए ज़रूरी है, जो पोलिनेशन में ज़रूरी है, और ये बताया जा रहा है ऑलमोस्ट अराउंड थर्टी फोर परसेंट, ठीक है। तो नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ये सब्सटेंशियल निगेटिव इफेक्ट करेगा, ये भी एक, एक तरह से मेजर इशू है। Damage at low pollution level का बात करते हैं तो चेंज इन इंसेक्ट्स परफॉर्मेंस जो है ये अकर होता है even at low level of air pollution. तो अगर कम भी एयर पोल्यूशन है तो इन पे इम्पैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। तो चलो ठीक है, इतना हम लोगों ने देख लिया, बाकी इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बट थोड़ा सा देख लो, ठीक है। ये मेंस पॉइंट ऑफ प्रीलिम्स पे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अबाउट पोलिनेशन एंड पोलिनेटर्स, ये प्रीलिम्स पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्रीलिम्स पॉइंट से। पोलिनेशन हम लोग देखते हैं, ऐसे जनरली हम लोग पढ़ते ही हैं साइंस में। तो पोलिनेशन जो है ये essential part of the plant reproduction है, अगर ये नहीं होगा तो रिप्रोडक्शन उनका नहीं होगा। कभी कभी सेल्फ पोलिनेशन भी होता है, बट पोलिनेशन होना जरूरी है, ठीक है। ये ट्रांसफरिंग ऑफ पोलन ग्रेन होता है from the male anther of flower to the female stigma, ठीक है। तो यहाँ पे एंथर देखने को मिलता है मेल में एंड स्टिग्मा जो फीमेल फ्लावर में देखने को मिलता है। जो ये दो तरह के होते हैं, एक तो अभी जो, जो मैंने बताया सेल्फ पोलिनेशन, एक क्रॉस पोलिनेशन। सेल्फ पोलिनेशन जो होता है ये जो पोलन ग्रेन होता है ये सेम फ्लावर में होता है और सेम फ्लावर और या फिर another flower of the same plant. तो प्लांट सेम होना चाहिए, या तो सेम फ्लावर में होगा या अनदर प्लांट अनदर फ्लावर में होगा सेम प्लांट का, ठीक है। ये क्रॉस पोलिनेशन का बात करते हैं तो ये पोलन ग्रेन ट्रांसफर होता है from the flower of the different plant of the same kind, ठीक है। देखो ये पोलिनेट पोलिनेटर्स जो हैं अलग अलग एजेंट होते हैं जो कि फैसिलिटेट करते हैं, ठीक है, ये पोलिनेशन में, ठीक है। जैसे ये इसमें अगर हम लोग बात करते हैं तो abiotic like wind and water हो गए, बायोटिक में insects, bees, wasp, beetles etcetera ये आ जाते हैं, बर्ड भी, बैट्स भी, ये सारा चीज़। तो ये इस तरह से देख सकते हो, ये एंथर हो गया एंड ये हो गया स्टिग्मा, एंथर ये मेल का हो गया एंड स्टिग्मा फीमेल का हो गया, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट जो हम लोग का न्यूज़ है, ये white paper on glacial geo engineering, ठीक है। ये वाइट पेपर अभी रिलीज हुआ है, इस पर हम लोग बात करते हैं। देखो ग्लेशियल जियो इंजीनियरिंग जो है ये deliberate modification of the climate system है जो कि ग्लेशियर पे बात करता है। और ये जो जिस तरह से भी स्लो मेल्ट हो रहा है आइस का और ये अभी खुद से हो रहा है और जो कि सी लेवल राइज को अभी रिड्यूस कर रहा है, ठीक है। अभी ये बताया गया है इस जियो इंजीनियरिंग में। ऑब्वियस सी बात है कि अगर खुद से अगर सेल्फ धीरे धीरे लॉस होगा तो जो सी लेवल है वो तो बहुत कम ही राइज करेगा, इट मीन्स कि रिड्यूस करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट जो थे इन्होंने एक लैंडमार्क वाइट पेपर और ग्लेशियल जियो इंजीनियरिंग पे रिलीज किया था इसको लेकर के। देखो proposed glacial geo engineering strategy का अगर हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है, तो ओशन हीट ट्रांसपोर्ट इंटरवेंशन में देखें तो ये कुछ ऐसे सेडिमेंट बर्न्स हैं और फिर फाइब्रस कर्टेन्स हैं along the seabed in the front of the ice shelves, ठीक है। जैसे कुछ ऐसे मेथड हैं जो कि हम लोग इसमें यूज करते हैं geo engineering, glacial geo engineering में, जिससे कि बेसिकली जिस तरह से तेज़ी से पिघल रहे हैं, तेज़ी से मेल्ट हो रहे हैं, उसको कैसे रोकना है। तो ocean heat transport intervention, obvious सी बात है कि ओशियन हीट ट्रांसपोर्ट को अगर हम लोग ब्रेक करते हैं जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग बात करते हैं, ये है ओशियन, ठीक है, और ये है लैंड एरिया, ठीक है, ये लैंड एरिया हो गया, ये हो गया ओशियन। तो यहाँ पे ये देखने को मिलता है जैसे कि अगर यहाँ से हीट तेज़ी से रिलीज होता है, अगर हम लोग यहीं पे बैरियर कर दें तो ये आ, और फिर सपोज दैट ये यहाँ पे कोई अगर अंटार्कटिक है, ठीक है, अंटार्कटिक रीजन के यहाँ पे अगर आइस है तो यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि यहाँ से हीट तेज़ी से जाता है एंड यहाँ पे इसको मेल्ट करता है। बट अगर हम लोग यहाँ पे बैरियर लगा दें किसी न किसी अलग अलग मेथड से, तो ये जो है ये थोड़ा सा रिड्यूस करेगा हीट को, और जो ये पिघलना होगा ये, ये आइस को ये थोड़ा सा कम होगा, पिघलेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे एक बताया जा रहा है कि इस तरह से हम लोग वार्म जो सरकमपोलर डीप है, डीप वाटर है, सरकमपोलर डीप वाटर, उसको फ्लो को कैसे ब्लॉक करना है। देखो बसल हाइड्रोलॉजी इंटरवेंशन का बात करते हैं तो ये ये फ्लो ऑफ स्ट्रीम को स्लो करता है और ये जो मेल्ट वाटर होता है जो ऑफ द आइस सीट होता है उसको कैरी करके ले जाता है, ठीक है। तो ये ये भी है बेसिकली एक मेथड ही है। तो this can be done through the drilling hole, और ये ड्रिलिंग होल के थ्रू किया जा सकता है। तो यहाँ से हम लोग ये समझ सकते हो। अब हम लोग देख लेते हैं जियो इंजीनियरिंग के बारे में। तो ये जो है ये deliberate large scale manipulation of the earth climate system है, जो कि एंथ्रोपोजेनिक ग्लोबल वार्मिंग को थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो ये ये थोड़ा सा अच्छा चीज़ है, ठीक है। और ये कैटेगरी का बात कर लेते हैं जियो इंजीनियरिंग का। तो ये एस आर एम जो है ये सोलर जियो इंजीनियरिंग या फिर सोलर रेडिएशन मैनेजमेंट है। इसका बेसिकली एम क्या है, ये लिमिट करेगा सन्स रेडिएशन को और जो कि अर्थ सरफेस पे पहुँचते हैं और ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर उसको कम करेगा। स्ट्रेटजी इसमें इंक्लूड हुए हैं like aerosol injection. Aerosol injection आपको पता है हम लोग क्लाउड सीडिंग में भी यूज करते हैं। तो यहाँ पे है एरोसोल इंजेक्शन का यूज कर रहे हैं, जो कि बेसिकली जो सनलाइट होता है, सन का जो रे आता है उस चीज़ को थोड़ा सा रिफ्लेक्ट बैक करेगा, ठीक है। ये मैरिन क्लाउड ब्राइटनिंग भी यूज कर इसमें एल्बिडो इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। अगर तेज़ी से एल्बिडो इंप्रूव होगा, ठीक है, मतलब एक हाई एल्बिडो वाले रीजन रहेगा तो उसमें जो है मेल्ट आइस बहुत कम होगा, ठीक है। ओशियन मिरर का भी यूज किया जा रहा है। देखो कार्बन जियो इंजीनियरिंग और कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल सीडीआर का बात करते हैं तो बेसिकली इसका एम भी है कि ये किस तरह से सी ओ टू का कंसंट्रेशन जो एटमॉस्फेयर में देखने को मिलता है उसको रिमूव करना है, ठीक है। स्ट्रेटजिक इसमें देख लो जैसे बहुत सारे ऐसे कार्बन कैप्चर और स्टोरेज इंक्लूड है, लाइक ओशियन अल्कलाइनिटी इन्हांसमेंट भी है, ओशियन फर्टिलाइजेशन भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जियो इंजीनियरिंग का आप सिग्निफिकेंस देख लो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये थोड़ा सा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। ये कैन कम्प्लीमेंट डीकार्बनाइजेशन एफर्ट, ठीक है, डीकार्बनाइजेशन को कम्प्लीमेंट करेगा और रिड्यूस करेगा इंपैक्ट ऑफ ग्लोबल वार्मिंग को, ठीक है। ये प्रिवेंट करेगा क्लाइमेट चेंज और इंड्यूस करेगा एक्सट्रीम डिजास्टर और प्रोटेक्ट करेगा लिवलीहुड को। तो बस यही चीज़ें कॉमन आप समझ ही सकते हो। और ये हॉल्ट करेगा melting of the glacier and restrict करेगा सी लेवल राइजिंग को। तो यही सारे कुछ कुछ कंसर्न यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि potential of the major disruption हैं इकोसिस्टम ये देखने को मिलता है। और ये अल्सो कॉज करता है टर्मिनेशन शॉक को, ठीक है। ये जो कि rapid rise in global temperature है, ये टेक्नोलॉजी पॉज को लेकर के देखो जैसे ये लीड करता है potential extreme events like acid rain और अल्टर प्रेसिपिटेशन मैटर्स। तो ऑब्वियस सी बात है ये कहीं ना कहीं एक इशू हो जाता है, इसका एक ड्रॉबैक हो जाता है, ठीक है। देखो ह्यूज फाइनेंशियल कॉस्ट इसमें देखने को मिलता है, थोड़ा सा ही अगर हम लोग इसका यूज़ करते हैं तो बहुत सारे इसमें फंड का जरूरत पड़ जाता है। नेक्स्ट है हम लोग का dual tower solar thermal plant, ठीक है। ये देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से ये हो जाता है अभी, ठीक है, ये प्लेन्स पॉइंट है। चाइना जो है अभी अनवील किया है the world first dual tower solar thermal power plant, जो कि ये एनर्जी एफिशिएंसी को बूस्ट करेगा बाई ट्वेंटी फोर परसेंट, ठीक है। इसका फीचर्स हम लोग देख लेते हैं सोलर थर्मल पावर प्लांट का, ठीक है। तो ये ट्रैक करेगा सनलाइट को, ठीक है, जो कि ये इसका प्लांट फीचर जो है two two thousand metre tall tower है, ठीक है। ये इसका हम लोग बात कर लेते हैं, टू थाउजेंड टॉल टावर है और ये सराउंडेड है थाउजेंड्स ऑफ मिरर से, तो इसमें थाउजेंड्स ऑफ मिरर लगे हुए हैं, ठीक है। ये टू थाउजेंड जो टू हंड्रेड जो है, टू हंड्रेड मीटर टॉल टावर जो है, ये ऑटोमेटिकली ट्रैक करेगा सन के मूवमेंट को और साथ ही साथ अचीव करेगा नाइन्टी फोर परसेंट रिफ्लेक्शन एफिशिएंसी को, ठीक है। इसका स्टोरेज का बात करते हैं तो एक्सेस हीट को स्टोर करेगा, ठीक है, और ये मोल्टन साल्ट स्टोरेज को यूटिलाइज करेगा like as a thermal battery, और ये अलाउ करेगा स्टोरेज एक्सेस हीट को जो कि कलेक्ट करेगा डे टाइम में और इसको फर्दर नाइट में इसको पावर जनरेशन में यूज कर सकते हैं, ठीक है। देखो साइट ने भी रिलीज़ किया है रिपोर्ट ऑन रोजवुड, ठीक है। ये थोड़ा सा प्रीलिम्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, जैसे कुछ स्पीसीज पूछे जाते हैं यहाँ से रिलेटेड। तो साइट्स जो अभी लॉन्च किया है साइट्स रोजवुड, ये द ग्लोबल पिक्चर रिपोर्ट, ठीक है। तो ये यहाँ इतना समझ लो, ये पूछा जा सकता है। रिपोर्ट डिटेल्स का बात करते हैं तो साइट लिस्टेड रोजवुड स्पीसीज जो है ये इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया, इको इकोसिस्टम इसका क्या रोल है, रीजनरेशन रेट क्या है, इसका थ्रेट क्या क्या है, ये सारा चीज़ इसमें बताया गया है इस रिपोर्ट में। इसका इन्फॉर्मेशन जो है ये हेल्प करेगा साइट्स पार्टीज़ को, ताकि ये जो भी ऐसे एन डी एफ है, ठीक है, नॉन डिटरमाइनिंग फाइंडिंग है, इस चीज़ को इन्फॉर्म किया जा सके। देखो एन डी एफ जो है ये मैंडेटरी साइंटिफिक एनालिसिस है जो कि साइट्स के अंदर में है और ये इंश्योर करता है आ, ऐसे कुछ भी स्पेसिफाइड क्वालिटी को एक्सपोर्टिंग में, ठीक है। जैसे अपेंडिक्स वन और अपेंडिक्स टू में जो ऐसे लिस्टेड स्पीसीज हैं जो कि कहीं ना कहीं एक long term survival of wild में आ, ये अफेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ से ये बताया गया। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग इसका देख लेते हैं रोजवुड के बारे में क्या है। तो ये यहाँ से हमारे लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रोजवुड को है हम लोग पैलिसेंडर बोलते हैं, पैलिसेंडर, और पैलिसेंडर ये एक encompasses wide range of tropical hard wood है, ठीक है। ये ट्रॉपिकल एरिया में ज़्यादातर मोस्टली देखने को मिलता है, ठीक है। फेवेसिया जो है ये लिगुमिनस फैमिली से ये बिलोंग करता है, ठीक है। देखो ये यहाँ से इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि जो tropical hardwood in the Fabaceae है ये बेसिकली रोजवुड फैमिली, और ये लिगुमिनस फैमिली जो है ये अपेंडिक्स टू में रखा गया है और जो कि लिगुमिनस फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। तो अपेंडिक्स टू में रखा गया है। देखो जैसे Dalbergia latifolia, if I am pronouncing right, तो ये मलाबार रोजवुड इसको बोलते हैं, और ये जो है दालबर्जिया सीसो, ये शीशम है जो कि इंडिया में ज़्यादातर आपको पता है, ये तो पता होगा बट ये शायद ही पता होगा। तो दालबर्जिया शीशो शीशु, ठीक है, ये इंडिया में देखने को मिलता है। और ये जो है ये वल्नरेबल और लिस्ट कंसर्न में अभी रखा गया है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में। देखो अफ्रीकन रोजवुड का बात करते हैं, ये तो ये वेस्ट अफ्रीका की नेटिव है और ये इसको इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। देखो यूटिलिटी क्राफ्टिंग का बात करते हैं तो फर्नीचर में इसका मोस्टली यूज होता है और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में भी, बिकॉज इसका जो क्वालिटी रहता है बेटर क्वालिटी का होता है, ठीक है। रोल्स ऑफ इकोसिस्टम में अगर बात करते हैं तो सॉइल इंप्रूवमेंट में ऑब्वियस बात है हर प्लांट का कहीं ना कहीं होता है, बट दालबेर्जिया स्पीसीज जो है ये इंप्रूव कर सकता है डिग्रेडेड सॉइल को, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। और ये फास्ट डिकम्पोज जो लीफ लिटर होते हैं या फिर रिच इन नाइट्रोजन फॉस्फोरस, तो ये थोड़ा सा एक फास्ट डिकम्पोज करता है। देखो नाइट्रोजन फिक्सेशन का बात करें तो ये है ही, क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा ये लिगुमिनस फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो कुछ ऐसे स्पीसीज हैं symbiotic association with the soil bacteria है जो कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं। देखो यहाँ से हम लोग देख लेते हैं, जैसे हाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है convention on international trade in endangered species of the wild fauna and flora, ठीक है, साइट्स। इसका हेडक्वार्टर का बात करते हैं तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है साइट्स का। और इस ये जो है इंटरनेशनल लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट है, ये गवर्नमेंट को इंश्योर करता है इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में कि किस तरह से कौन सा जो वाइल्ड एनिमल है उसको आपको ट्रेड करना है नहीं करना है, ठीक है। ये प्लांट जो है ये does not threaten the survival of the species. तो ये भी है क्योंकि कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो कि एक तरह से बोल सकते हैं जो इन्वेसिव स्पीसीज होते हैं, तो ये सारा चीज़ इसमें कंसर्न है। हम लोग को ये देखना है कि इंटरनेशनली बाइंडिंग एग्रीमेंट है। जेनेसिस का बात कर लेते हैं तो ये ड्राफ्ट किया गया था 1963 में, जो कि आईयूसीएन रिजोल्यूशन को फॉलो करके, और ये फोर्स में आता है 1975 से। इसमें 184 पार्टीज़ हैं और इंडिया इसका मेंबर है। साइट्स का अपेंडिक्स आप यहाँ पे देख सकते हो, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, बट हम लोग जनरली इसका पढ़ते ही हैं, ठीक है। And now the next news is Aquilaria, Aquilaria malaccensis. ये है अगरवुड है और ये इंडिया में देखने को मिलता है। और अभी अभी रिसेंटली साइट्स ने इसके एक्सपोर्ट के लिए थोड़ा सा रिजम्पशन दिया है और थोड़ा सा इसको आसान बनाया, ठीक है, इस कारण से, और ताकि ये जो लैक्स ऑफ जो फार्मर है उनको बेनिफिट हो सके। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ये अगरवुड है क्या है, प्लेन्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। तो एक्विलेरिया मेलेकेंसिस जो है ये अगरवुड जिसको बोलते हैं, ये है एवरग्रीन ट्री जो है ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ज़्यादातर देखने को मिलता है और यहाँ का ये नेटिव है, तो ये यहाँ से प्लेन्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अ, साथ ही साथ बांग्लादेश में देखने को मिलता है, Bhutan and part of South East Asia, ठीक है। ये बेसिकली एरोमेटिक प्लांट के तौर पे इसको हम लोग कंसीडर करते हैं। अगर आप चाहो तो उसको गूगल करके अच्छे से देख सकते हो। इकोनॉमिक यूटिलिटी का बात करते हैं तो ये एरोमे-, एरोमेटिक प्लांट्स हैं जो कि वेल्स चिप्स, ये सारा का सारा इससे हम लोग देखते हैं। देखो एरोमेटिक प्लांट में बेसिकली ना हम लोग जनरली यूज भी करते हैं फॉर कॉस्मेटिक के लिए हो गया अपना, फिर जो स्प्रे वगैरह में यूज करते हैं तो उसके लिए ये होता है, ठीक है।
ये जो है ये इसका वैल्यू जो है मार्केट में बहुत ज़्यादा है। देखो इसका ये इंपॉर्टेंट है, इसका अगर हम लोग आईयूसीएन स्टेटस का बात करते हैं तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, अपेंडिक्स टू में रखा गया है and wild life protection act nineteen seventy two का बात करते हैं तो ये शेड्यूल फोर में है, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट न्यूज़ जो है ये मेगा फौना करके है, ठीक है। ये मेगा फौना का बात करते हैं तो अभी रिसेंटली आर्कियोलॉजिस्ट ने ये डिस्कवर किया वर्ल्ड का ओल्डेस्ट ये जो ऑस्ट्रिच नेस्ट है ये आंध्र प्रदेश में देखने को मिला है और इसका ये है forty one thousand year old है, ठीक है। तो इस कारण से ये थोड़ा सा हम लोग को जानना जरूरी है। ये है, ये प्रोवाइड करता है कि information about the extinctions of the megafauna, किस तरह से मेगाफाउना जो है इंडियन सब कंटिनेंट में एक्सटिंक्ट हुए हैं इसके बारे में ये जो स्टडी है, ये जो डिस्कवरी है ये बताएगा। देखो मेगाफाउना के बारे में हम लोग देख लें तो मेगाफाउना जो है ये डिस्क्राइब करता है एनिमल जो कि कुछ उनका वेट जो होता है एक थ्रेशोल्ड से अगर उससे जनरली उस थ्रेशोल्ड पे है या उससे अगर ज़्यादा है तो उसको मेगाफाउना जनरली बोलते हैं। और ये जो है ये फिफ्टी के जी से एबव रखा गया है। मेगाफाउना जो है ये क्लासीफाई किया गया है on the based on their dietary types. तो मेगाफाउना जो है किस तरह से उनका भोजन रहता है और उसके बेसिस पे किया गया है। जैसे अगर मीट ईटर्स है तो उसको कार्निवोरस, मेगा कार्निवोरस बोलेंगे, अगर प्लांट ईटर है तो हर्बीवोरस, एंड उसी तरह से ओमनीवोरस जो दोनों खाता है, ठीक है। तो एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर्स की बात करते हैं तो इस कारण से थोड़ा सा मेगाफाउना का जो है ये ड्रामेटिक लॉसेस देखने को मिला है, ठीक, लेट प्ले प्लिस्टोसिन एरा में, ठीक है। ये स्पेशली जो है ये मेगा हर्बीवोर्स और मेगा कार्निवोर्स जो है इनका लॉसेस देखने को मिला। कुछ ऐसे एक्सटिंक्ट मेगाफाउना स्पीसीज हैं जो कि इंक्लूडेड है यहाँ पे, उली मैमथ हो गया, ठीक है, सेबर टूथ हो गया, टाइगर हो गया और ज्ञान स्लोथ हो गया। ये सारा का सारा जो मेगाफाउना थे ये इनका एक्सटेंशन देखने को मिला। अब देखो नेक्स्ट है जर्डन्स कर्सर्स, ठीक है, ये क्या है, ठीक। तो जो जर्डन्स का जर्डन्स कर्सर्स है ये अभी विजुअली स्पॉटेड नहीं है, बहुत सारे मतलब एक बोल सकते हैं दस सालों से दस एक डिकेट से नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है, जर्डन कर्सर्स। तो ये है क्या, ये स्पीसीज है, ये बेसिकली एक बर्ड का स्पीसीज है जो कि नॉक्टर्नल बर्ड होता है और ये ईस्टर्न घाट में जनरली केवल और केवल यहाँ पे है ये पाया जाता है। तो ये प्रिलिम्स पॉइंट से इंपॉर्टेंट है जर्डन कर्सर्स। तो ये ऐसा लगेगा कहीं हाँ, दूसरे नाम तो नहीं है बट इंडिया में ही है ये। एक्सक्लूसिवली ये जो है इंडेमिक है टू आंध्र प्रदेश और स्पेशली जो है ये श्री अगर हम लोग आंध्र प्रदेश में ही बात करते हैं तो ये Lanka Malleswara wild life sanctuary Kadapa Andhra Pradesh में ही यहाँ पे देखने को मिलता है। प्रोटेक्शन स्टेटस का बात कर लेते हैं तो ये जो है I D W H scheme के अंदर इसको रखा गया है, इस, इसका प्रोटेक्शन के लिए वर्क किया जा रहा है। ये integrated development of wild life habitats और ये schedule one of of the wild life protection act nineteen seventy two में है। ये इसका अगर स्टेटस का बात करते हैं आईयूसीएन तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। अब देखो Wolbachia bacteria ये प्रीलिम्स में पूछा गया है ऑलरेडी, ठीक है, तो ये आपको इसमें जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो देखो ये जो है अभी रिसेंटली स्टडी में पता चला है कि Wolbachia bacteria जो है ये मैनिपुलेट करता है वास्प इनकैर्सिस फोर्मोसा को, जो कि इंटायरली जो है ये इसके जो मेल होते हैं वहाँ से ख़त्म हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि इनकार्सिया जो फॉर्मोसा है ये ये वास्प है, ये क्या करता है। तो ये हेल्प करता है अब जो जो भी ऐसे पोल्यूशन ऑफ वाइट फ्लाइज होते हैं उसको कंट्रोल करने में, ठीक है। सॉरी, पॉपुलेशन ऑफ जो वाइट फ्लाइज होते हैं, वाइट फ्लाइज जो कि एक जो एग्रीकल्चर के पेस्ट के तौर पे देखा जाता है उसको कंट्रोल करने में इनका एक मेजर रोल है। देखो Wolbachia bacteria का बात करते हैं तो ये जो पाया जाता है नीमाटोड जो है उसमें और साथ ही साथ एंथ्रोपोड, ये दोनों में इंसेक्ट्स में पाए जाते हैं। इसका अगर हम बात करते हैं इंसेक्ट्स में तो ये प्रेजेंट होते हैं एग में, but they are absent in the sperm, ठीक है। तो ये थोड़ा सा समझ सकते हो। तो एग में तो प्रेजेंट रहते हैं बट स्पर्म में एब्सेंट रहते हैं, और इसी कारण से जो है ये female can transmit them to their offspring whereas male can't. तो देखो बात यहाँ पे ये है कि एग में रहता है फीमेल में, तो इस कारण से ये ट्रांसमिट करवाते हैं अपने ऑफ स्प्रिंग तक, लेकिन स्पर्म में नहीं होता है, तो मेल इसके लिए कैपेबल नहीं है। बस इतना हम लोग को यहाँ से समझना है। अब देख लेते हैं इसका इसका रिजल्ट का अगर हम लोग बात करते हैं तो Wolbachia जो है अभी इवॉल्व हुआ है way to manipulate their insects host, ठीक है, जो कि प्रोड्यूस करेगा more female than male progeny. Obvious सी बात है फीमेल को ज़्यादा यहाँ पे प्रीफर हो रहा है क्योंकि इसमें ये देखने को मिलता है और फीमेल एग में, और इस कारण से वो ट्रांसमिट करते हैं फ्रॉम द ऑफ अपने से ऑफ स्प्रिंग तक। देखो और ट्रांसजीन का बात करते हैं, ट्रांसजीन ऑफ द Wolbachia ये प्ले करता है key role in showing their features. Potential application का बात कर लेते हैं तो मॉस्क्यूटो जो है with the Wolbachia can use to reduce number of targeted mosquito, ठीक है। ये पूछा गया था यहीं से कि इसका यूज किस लिए होता है, ठीक है, Wolbachia मेथड का, तो मॉस्क्यूटो को रिड्यूस करने के लिए। एंड फॉर दी एग्जांपल अगर हम लोग बात करते हैं तो एजिप्टिक मॉस्क्यूटो उसको रिमूव किया जाता है, उसको रिड्यूस किया जाता है। देखो सिन सिंट्रिचिया, सिंट्रिचिया कैनिनर, कैनिनरविस, ठीक है, ये है क्या, ठीक है, सिंट्रिचिया कैनिनरविस, इसको हम लोग देख लेते हैं। ये बेसिकली है क्या, तो ये डेजर्ट मोस है, अभी अभी साइंटिस्ट ने इसको फाउंड किया है। तो सिंट्रिचिया कैनिन, कैनिन विस जो है, कैनिनरविस जो है, ये है बेसिकली जो ये स्टैंड करता है मार्स लाइक Environment कंडीशन में, ठीक है। तो जो आपको पता है कि मार्स में अभी बहुत सारे ऐसे रिसर्च हो रहे हैं और उसका कंडीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये इसका लाइव रहता है, लाइव कर सकता है ऐसे कंडीशंस में। तो मोसेस जो होते हैं, mosses are small and non vascular flower, flowerless plant, जो कि ये टैक्सोनॉमिकल डिवीज़न और इसका ये डिवीज़न है ब्रायोफाइटा के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। तो साथ ही साथ मोसेस जो है ये कॉमनली फाउंड होते हैं मॉइस्ट सैडी लोकेशन में, ये देखो हम लोग जनरली साइंस में पढ़ते हैं। और ये डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं throughout the world except in the, except in the salt water. तो साल्ट वाटर में देखने को नहीं मिलते हैं, बट थ्रू आउट द वर्ल्ड ये हर एक जगह पे देखने को मिलते हैं मोसेस, ठीक है। और ये आता है आपका ब्रायोफाइटा टैक्सोनॉमी में, ठीक है। तो इतना हम लोग को समझना है। और अब देख लेते हैं इसमें फ्लावर नहीं लगते हैं, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, ये प्लेन्स पॉइंट से समझ सकते हो। अब हम लोग देख लेते हैं सिंट्रिचिया कैनिनर्विस के बारे में। कैनिनर्विस के बारे में देख लेते हैं तो ये वाइड स्प्रेड है कुछ ऐसे अर्थ के हार्वेस्ट लोकेशन में लाइक अंटार्कटिका और मोजावी डिजर्ट में, ठीक है। ये जो है ये फर्स्ट पॉसिबल पायोनियर स्पीसीज है for the colonisation of Mars. तो ऑब्वियस सी बात है ये मार्स जैसे जो Environment होता है उस चीज़ में रह सकता है, तो उस पर रिसर्च भी किया जाएगा और उसको थोड़ा सा वहाँ पे ले ले जाया जाएगा, ठीक है। देखो अराकू कॉफ़ी, अराकू कॉफ़ी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे अराकू कॉफ़ी जो है ये अभी प्राइम मिनिस्टर के मन की बात में इसको मेंशन किया गया था, ठीक है। तो अराकू अरबिक कॉफ़ी के बारे में हम लोग देख लेते हैं, ये बेस्ट क्वालिटी का कॉफ़ी होता है ना इंडिया में। तो ये ग्रो होता है हिली ट्रैक ऑफ आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के रीजन में, ठीक है। और ये इसको जी आई टैग मिला था इन 2019। और इसका नाम अगर बात करते हैं तो अराकू वैली से इसका नाम रखा गया है, जो कि ईस्टर्न घाट आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें अगर वेदर ऑफ द वैली का बात करते हैं तो ये हॉट डे इसमें देखने को मिलता है, साथ ही साथ कोल्ड नाइट, और जो भी ऐसे आयरन रिच सॉइल होते हैं उसमें ये ज़्यादातर ग्रो करता है, ठीक है। और इसका हम लोग बात करते हैं तो एरोमेटिक रिचनेस इसमें और टेस्ट भी एक बेटर देखने को मिलता है इसमें। तो बस इतना हम लोग को यहाँ पे ये देखना था। अब हम लोग देख लेते हैं लास्ट हम लोग का रहेगा ये उमलिंगला पास, ठीक है। उमलिंगला पास ये न्यूज़ में क्यों रहता है, तो न्यू स्पेस रिसर्च टेक्नोलॉजी जो है सक्सेसफुली टेस्ट किया है या hundred K G max take off weight, ठीक है। एम टी ओ डब्ल्यू जो है यहाँ से टेस्ट किया गया, इस कारण से न्यूज़ में हो जाता है, जो कि अनमैंड एरियल व्हीकल है और ये उमलिंगला पास से टेस्ट किया गया है। देखो हम लोग उमलिंगला पास के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा जियोग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से ये जो है ये लोकेटेड है 19,024 फीट पे और ये ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में देखने को मिलता है, लद्दाख रेंज में, ठीक है। ये जो है ये renowned from the being the highest motorable, आपको पता है उमलिंगला पास जो है हाईएस्ट मोटरेबल रोड है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। इसमें कुछ और हम लोग देख लें तो जैसे कि ये कंस्ट्रक्ट किया गया है बाय द बी आर ओ और ये प्रोजेक्ट है हिमंक, ठीक है। तो हिमंक प्रोजेक्ट के अंदर इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है, तो ये भी थोड़ा सा समझ सकते हो। देखो जियो स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस का बात करते हैं इस रोड का, तो ये इंप्रूव करता है connectivity to the L A C, ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, और ये इंप्रूव करे, करता है local connectivity in Chushul Demchok, Demchok जो सेक्टर है लेह का, और ये बूस्ट करता है टूरिज्म इन लद्दाख। तो इसका बहुत सारे इंपॉर्टेंस है टूरिज्म सेक्टर से जो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने में, ठीक है। तो पीपल के लिए भी एक थोड़ा सा बेटर सेफ एक बोल सकते हैं वे प्रोवाइड करता है। अदर इंपॉर्टेंस का बात करते हैं तो ये पासेस है ये लद्दाख में, जैसे कुछ ऐसे पासेस हैं लाइक इंपॉर्टेंट पासेस, जैसे खरदुंगला हो गया, ठीक है, चांगला हो गया एंड क्लैंगला हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ है, आ, हम लोग इतना बस इतना देखें और आई थिंक ये आपको अच्छा लगा होगा। एंड बस नेक्स्ट वीडियो में हम हम लोग लाएंगे दूसरे सब्जेक्ट को कवर करेंगे और इस तरह से हम लोग का ये वीडियो कंप्लीट होता है Environment का। और सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आई होप आपको ये अच्छा लगेगा। And if you.